फेलो फ्रेंड्स, वेलकम डॉर योटूब चैनल, दोस्तों आपको पता है कि आज एज़ेटिये की तरब से जो एज़ेटिये भरती भी ग्यापन नहीं आ रहा है उसको लेके किरसी अब्धिटियों का कारविय विभाग और यूपितर प्रजसी विभाग पर धरना हुआ और सचुजी ने किन कोश्चन के दबाब दिया और क्या कोश्चन अब भरतियों के मन में थे और क्यों नहीं आर यह भरती इसके बारे में बात की है सचुजी ने बिल्कुल पूरी उम्मीद के साथ यह बताया है कि भरती आपकी आ जाएगी जल्द ही आ जाएगी इसके लिए रही है आप लोग अपनी तयारी पर फोकस रखिए और आप इसके लिए विल्कुल परिशान मत होई है इसके लिए आयोग भी लगा हुआ है कि जल्द से जल्द बैकेंसी निकाले क्योंकि आयोग के उपर लोड बढ़ता चला जा रहा है बैकेंसियों का और आ लेडी आप दे बाओ बनने वाला है कि यह वैकेंसिया पर 2022 के अंतरगत कौन-कौन से निकलने वाली है तो दोस्तों आपको बता दो कि जो चौटिस प्लस बैकेंसी निकलने वाली है वो पर 2021 के द्वारा ही आएंगी तो जो आप देख सकते हैं कि नीचे लिखा गया है स्लेवस चेंज होग तो दोस्तों इसमें सारे सवालों के जबाब आपको मैं दूँगा और धर्मों के वह भी देख सकते हैं आप बहुत सारे कंडिडेट तो नहीं आये थे तो आपको मैं बता दूं कि एजिट यह भरती बिग्यापन जो है क्यों नहीं आ रहा है सबसे पहले इसका जबाब कराने में बहुत लंबा प्रोसेस हो जाएगा और आपकी भरती बहुत लेट हो जाएगी तो इस पर यहीं डिसीजन लिया गया था कि 907 अभरतियों को डारेक्ट मेंस दिलाया जाएगा तो कुछ अभरतियों में यह भी अफवा पहल लई है कि 907 अभरतियों के सीटे फिक् बस ही है तो अब दिक्कत यह फसरी है सचु जी ने बताया कि 907 अभी तक पूरी डिटेल नहीं मिल पाई है इस वज़ा से वेकंसी आपकी जो है नहीं निकल पारी है और नहीं इसका अप्रूबल कारविभाग से आपा रहा है यही रीजन है कि वेकंसी नहीं आ पारी है वज़ा से आपकी वेकंसी लेट हो रही है विग्यापन इसका और कोई वज़ा नहीं है इसका विग्यापन लेट होने का तो जैसे हमें 907 अभरतियों के डिटेल मिलती है आपको विग्यापन देखने को मिल जाएगा यही उनका जवाब था दूसरी बात यह थी कि 907 अभर के जो सची होंगे वो आएंगे तो इसलिए अब लोगों को बिल्कुल निश्चित रहने की जरूवत है और बिल्कुल आप लोग तैयारी पर फोकुस रखिए तो वेकंसी आप यह आ जाएगी कल NCR की मीटिंग है लकनों में और उसमें सारे विभाग के अध्यच आएंगे मतलब सारे विभाग को जो सची होंगे चीफ होंगे वो सारे आएंगे सब उसी मीटिंग बैठेंगे और सबसे हर विभाग का जो भी पेंडिंग वर्क होगा या जो भी वर्क नहीं हो रहा होगा अभी तो वो सारे वहां पर पूछे जाएंगे और हर एक विभाग का निरा तारीक मीटिंग है तो उसमें हो सकता कुछ रिजल्ट इसका आ जाए क्लियर हो जाए दूसरा यह है कि इस लेबस चेंज होगा कि नहीं तो उन्होंने चाहब मना कर देबस आपका बिल्कुल भी नी चेंज होने कि इसके वäलेड़ेटरी तीन महिने एकスटेंड कर दी जाएगी बट ये जो विग्यापन है दो जार इकिस से ही आने वाला है ठीक है दोस्तों तो ये भी आपका डाउड जो है क्लियर हो गया और भ्र्ती विग्यापन कब आएगा और भ्र्ति विग्यापन कब आएगा ये भ झाल झाल